अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं ArzooKazmi और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमारे साथ हैं जी Maj Gen AshwaniSiwach सर। बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए, thank you so much.
Thank you Arzoo, thank you very much.
Sir आज हम दो चीजें आपसे समझना चाहेंगे। एक तो जो पीएम Modi के विजिट हैं पोलैंड का भी और साथ साथ यूक्रेन का भी, उस पर भी बात करेंगे। साथ ये भी कहा जा रहा है कि वो रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर को रुकवा सकते हैं। एक इस पे हम बात करना चाहेंगे। और दूसरी बात ये कि अगर वो उसमें यूक्रेन और रशिया में बीच में आ सकते हैं और वॉर रुकवा सकते हैं तो फिर हमास और इसराइल की क्यों नहीं? इस पे मैं आपसे जरूर आज समझना चाहूंगी सर, प्लीज।
हाँ देखो, सच्चाई ये है कि अभी प्रधानमंत्री हमारे गए हुए हैं यूक्रेन में, पहले वो पोलैंड गए। ये भी समझना चाहिए कि इससे पहले भारत के प्रधानमंत्री 8 और 9 जुलाई और जो थर्ड टर्म की उन्होंने जो शपथ लेने के बाद वो रशिया में पहले गए थे, जो कि एक बायलैटरल मीटिंग होती है, एनुअली होती है, एक साल भारत में, एक साथ रूस में। तो वो वहां गए थे और उसमें कहीं ना कहीं वो उसी दिन नेटो की भी मीटिंग थी और एक प्रेशर था, क्योंकि बार बार ये बताया जा रहा था कि भारत जो है वो रूस को क्रिटिसाइज नहीं किया उसने जो यूक्रेन पे हमला किया। और दूसरा कहीं ना कहीं जब भी कोई रेजोल्यूशन पास हुआ या तो भारत उसके अंदर एब्सेंट रहा या न्यूट्रल ऑलमोस्ट, उसने कभी भी रूस के अगेंस्ट नहीं वोट की। तो ये भी सच्चाई थी कि ये बैलेंसिंग एक्ट है, ये दिखाने के लिए कि भारत किसी के साथ नहीं है, भारत जो है वो शांति के साथ है, वो डायलॉग से शांति चाहता है। क्योंकि इस चीज को आप देखें, दो उदाहरण हैं जो कि समरकंद में एससीओ मीटिंग थी, उसके साइड लाइन में वो जब पुतिन से मिले थे तो उन्होंने उसकी आंखों में आंखें डाल के बोला था कि this is not an era of war, ये लड़ाई का समय नहीं है और डायलॉग और डिप्लोमेसी से बातचीत होनी चाहिए। और ये पॉइंट उन्होंने फिर दोहराया जब वो रूस में भी गए थे और उन्होंने ये भी बोला कि किसी भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन बैटल फील्ड में नहीं हो सकता, उसका सोल्यूशन जो है वो निगोशिएटिंग टेबल पे हो सकता है। मगर ये सच्चाई है कि एक प्रकार का प्रेशर तो था कहीं ना कहीं यूएस का भी और वेस्टर्न कंट्रीज का भी कि भारत जो है वो रूस को एक प्रकार क्रिटिसाइज नहीं कर रहा और रूस की तरफ है। तो वो भी दिखाना था कि भारत जो है वो किसी के साथ नहीं है, भारत अमन और शांति चाहता है, क्योंकि जो लड़ाई ये चल रही है रूस यूक्रेन की, इसके कारण पूरे वर्ल्ड में हाहाकार मच गया है। आप देखें फूड, फ्यूल, फर्टिलाइजर के रेट कितने हाई हो गए हैं। उसके बाद जो ग्लोबल साउथ के एक प्रकार वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ हैं, जो प्राइम मिनिस्टर Modi जो इसके लीडर हैं, वो जो कंट्रीज हैं वो सबसे ज्यादा कमजोर हैं, उनको तो सबसे ज्यादा इम्पैक्ट हुआ है। पूरे वर्ल्ड की 1.5 के जीडीपी कम कमी आ गई है इस लड़ाई से और उसके बाद इसराइल हमास की। तो मुझे लगता है कि एक प्रेशर था, इसमें कोई शक नहीं, और वो इसलिए गए हैं कि एक शांति का दूत बन के, इसमें कोई शक नहीं कि वो दिखाना चाहते हैं कि हम हर देश के साथ हैं, क्योंकि भारत की जो रिलेशनशिप है वो अमेरिका के साथ भी अच्छे हैं, हम स्ट्रेटेजिक पार्टनर हैं, यूरोप के हर कंट्री से अच्छे हैं, यूक्रेन से भी अच्छे हैं और रूस के भी हैं। जो आपका पॉइंट आता है कि क्या भारत किसी मीडिएशन या फैसिलिटेटर का काम कर सकता है, देखो मुझे लगता है कि मीडिएशन तो इतना करना आसान नहीं होगा, फैसिलिटेटर पक्का और कुछ फ्रेंडली कंट्री से मिलके, क्योंकि ये लड़ाई अगर जब तक बंद नहीं होगी तो पूरे वर्ल्ड को नुकसान है। अगर इस लड़ाई को बंद करने के लिए भारत कुछ कर सकता है तो मुझे लगता है प्राइम मिनिस्टर Modi पूरी कोशिश करेंगे और कहीं ना कहीं वो यही एक प्रकार संदेश लेके जाएंगे जो जेलेंस्की से जब मिल लेंगे, जो मुलाकात हो रही है कि इस लड़ाई को बंद करना चाहिए। मगर क्या ये लड़ाई बंद होगी? अभी मुझे नहीं लगता ये लड़ाई के बंद होने के आदेश है। जिस प्रकार से लड़ाई ज्यादा छिड़ने के अभी आपको सिग्नल मिल रहे हैं, उसकी वजह यह है कि रूस ने 18% यूक्रेन का हिस्सा जीत लिया है, जिसके अंदर दोनबस का इलाका, जापोरोजिया, खारासोन और क्रीमिया उसने 2014 में लिया था, और वो धीरे धीरे ईस्ट यूक्रेन से बढ़ रहा है। मगर जो कार्रवाई यूक्रेन ने अभी की है दस पंद्रह दस बारह दिन के अंदर, वो एक आश्चर्य कर गया, सरप्राइज कर गया रूस को भी और अमेरिका को भी और बाकी को। किसी ने यह नहीं सोचा था कि जो यूक्रेन है वो ऐसा सरप्राइज अटैक कर सकता है रूस पे, और जो उसने कुर्स्क का एरिया 18 किलोमीटर अंदर चला गया, 1200 किलोमीटर का इलाका उसने कब्जा कर लिया, 80 के करीब उसमें गांव हैं, और सेम रिवर जो कनेक्ट करती है मेन, जहां से लॉजिस्टिक आएंगे, रीएनफोर्समेंट आ सकती है रूस की कुर्स्क एरिया, उसको भी डिस्ट्रॉय कर दिया। तो मुझे लगता है कि अब तो लड़ाई बढ़ने का ज्यादा अंदेशा लग रहा है रुकने में। मगर ये सच्चाई है, भारत के प्रधानमंत्री बड़े सच्चे मन से गए हैं और वो चाहेंगे कि ये लड़ाई बंद हो। अगर इसका फैसिलिटेटर का काम हो सकता है तो पक्का वो कार्रवाई करेंगे और ये दिखाने की कोशिश करेंगे, जैसे उसने पुतिन को बताया था this is not an era war यही मुझे लगता है जेलेंस्की को भी यही नसीहत देंगे कि ये लड़ाई बंद होनी चाहिए, क्योंकि इसके लिए पूरी मानवता, पूरी ह्यूमैनिटी का के एक प्रकार से आपको प्रेशर में है। Arzoo.
बिल्कुल ऐसा है सर, लेकिन सर अगर बड़ी कंट्रीज इसमें हिस्सा लें, खासतौर पे अमेरिका, तो ये इस वॉर को रुकवाने के लिए तो क्यों नहीं वो हिस्सा लेते? वैसे तो आपने जैसे कहा कि पूरी दुनिया को इससे फर्क पड़ रहा है, पूरी दुनिया को नुकसान हो रहा है, तो क्या जो पावरफुल कंट्रीज हैं भारत के अलावा, क्या वो ये बात नहीं समझ रहे?
देखो, सच्चाई यह है कि कहीं ना कहीं अमेरिका का जो इसमें रोल रहा है वो काफी नेगेटिव रहा है कि ये भी सच्चाई है कि सबको पता है ये रशिया वर्सेस यूक्रेन नहीं है लड़ाई, ये रशिया वर्सेस नेटो है और नेटो जो है हथियार दे रहा है यूक्रेन को, इसमें कोई शक नहीं। अब जो अमेरिका है उसका जो इंडस्ट्रियल मिलिट्री कॉम्प्लेक्स है उसके हथियार बिक रहे हैं, सबसे ज्यादा फायदा तो अमेरिका को हो रहा है, अमेरिका के हथियार बिकते जा रहे हैं और ये लड़ाई जितनी ज्यादा लंबी चल रही है उसकी जो इंडस्ट्रीज हैं जो कि हथियार बनाती है अमेरिका में, उनकी जो प्रॉफिट है वो 10 से 15 गुना हो गया। तो ये सच्चाई है कि कहीं ना कहीं अमेरिका का जो है वो रोल कुछ खास पॉजिटिव नहीं लगता इस लड़ाई में, क्योंकि अगर किसी देश का कोई फायदा हुआ है इस लड़ाई से तो रशिया की जो इंडस मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स है उसको बहुत फायदा हुआ है। तो ये कहना जो आप इशारा करें Arzoo की वो क्यों नहीं करते, वो दिखा तो रहे हैं कि वो लड़ाई बंद करना चाहते हैं, मगर जिस हिसाब से उनकी इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स चल रही है, जिस प्रकार से उनके हथियार बिक रहे हैं, जिस प्रकार से नेटो भी खरीद रहा है, अभी हर एक नेटो छोटे छोटे देश वो चाहते हैं कि हम हथियार लेकर को हमला हमारे ऊपर होता है, इसी प्रकार यूक्रेन में जाने, तो ये एक प्रकार इनडायरेक्टली जो अमेरिका की इकोनॉमी को फायदा है, उसकी इंडस्ट्रियल मिलिट्री कॉम्प्लेक्स को फायदा है। तो इसलिए भी ये सच्चाई है कि अमेरिका कोई खास ऐसा प्रेशर नहीं डाल रहा कि ये लड़ाई बंद हो और उसका फायदा उठाया जा रहा है, स्पेशली इंडस्ट्रियल मिलिट्री कॉम्प्लेक्स से जिस प्रकार से हथियारों की बिक्री हो रही है। Arzoo.
सर इसी तरीके से अगर हम बात करेंगे इसराइल की और हमास की भी, लेकिन उससे भी पहले एक एक टॉपिक और है जो मुझे अभी अभी याद आया कि वो आप आए तो मैं कैसे उसको जाने दूं कि Pakistan में बहुत चेंज आया सर। आपने देखा कि पहले जो आईएसआई के डीजी आईएसआई थे उनको अरेस्ट किया गया, कोई बदलाव देख रहे हैं आप कि आप क्या मिलिट्री में कुछ गलत होगा तो Pakistan एक्शन लेगा, या ये आपको सिर्फ ImranKhan को साइडलाइन करने के लिए लग रहा है?
हाँ बिल्कुल, ये ImranKhan को, क्योंकि जो फयाज हमीद थे वो डीजी आईएसआई थे जब ImranKhan उस समय प्रेसिडेंट थे, और ये याद रखो जब तालिबान के अंदर गवर्नमेंट आई थी तालिबान के, तो फयाज हमीद गए थे वहां पर इमीडिएटली और उन्होंने हक्कानी ग्रुप को एक प्रकार से बनवाया था, काफी उसको रिस्पॉन्सिबल अपॉइंटमेंट दिलाई थी और काफी बदलाव किया। तो ये जो कार्रवाई कर रही है Pakistan की जो आर्मी है, ये तो मुझे लगता है एक प्रेशर टैक्टिस है ImranKhan पे, क्योंकि फयाज हमीद उनके नजदीक थे और ये भी सुनने में आया जो प्रेस से कहीं इतना प्रेशर डाला जाएगा फयाज हमीद पे और वो ऐसा कर सकते हैं कि वो जो ImranKhan के अगेंस्ट कोई एविडेंस दे और एक प्रकार अप्रूवर बन सकते हैं। तो ये सच्चाई है कि ये दिखावा है, ये और कोई नहीं, ये एक इनडायरेक्टली ImranKhan के ऊपर ये हमला है और ImranKhan को नीचे दिखाने के लिए ये सब कार्रवाई हो रही है। क्या होगा वो तो समय बताएगा, पर आपको पता है जो पॉलिटिकल सिचुएशन अभी Pakistan की कोई खास अच्छी नहीं है और इकोनॉमिक क्राइसिस अभी तक भी बरकरार है और आतंकवाद बढ़ता जा रहा है, स्पेशली तहरीक तालिबान Pakistan जिस प्रकार से खैबर पख्तूनख्वा में है और उसके साथ साथ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी का दौर तो है, क्योंकि ImranKhan जेल में है मगर उनकी जो पार्टी है जो इंडिपेंडेंट बन के होते वो मैक्सिमम है। तो उसको मद्देनजर रखते हुए कहीं ना कहीं ये जो अभी शहबाज शरीफ की जो गवर्नमेंट है वो चाहती है कि ImranKhan को इतने केस में डाल दो वो निकल नहीं पाए, और उन्होंने एक कमजोर कड़ी पकड़ी है फयाज हमीद, अगर इसके इसको अपनी तरफ ले लिया या इसने कुछ एक विटनेस या एविडेंस दिया तो वो ImranKhan के अगेंस्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मुझे लगता है इसका मेन मकसद यही है। अर्जुन
मतलब इसे कोई खास पॉजिटिव चेंज आता हुआ आपको नहीं लग रहा?
ना, बिल्कुल नहीं, क्योंकि सच्चाई है कि फौज को एक चीज तो आ गई है अभी कि भाई खुद उन्होंने रूल नहीं करना, enjoy all authority without responsibility. एक मुखड़ा रखें आप जो कि एक सिविल गवर्नमेंट का, मगर असली पावर है वो, वो कहते हैं ना रावलपिंडी में, में है, Islamabad में तो है ही नहीं। तो उसको मद्देनजर रखते ये इस चीज को मुझे लगता है ये दिखावा है और कुछ नहीं। ये एक ImranKhan को चारों तरफ से घेरने की कोशिश है कि ImranKhan के ऊपर इतने केस रखो कि अगर एक दो केस में उसको अगर मान लो कोर्ट रिड्रेसल भी दे देता है तो वो जेल से नहीं निकलना चाहिए। यही मुझे लगता है अभी जो प्रेजेंट गवर्नमेंट का एम है। अर्जुन,
बिल्कुल ऐसा ही है सर। बहरहाल देखते हैं कि इसमें कहाँ ये आगे बढ़ते हैं, इसलिए कि यहाँ पे जो बात की जा रही है वो यही कि फैज़ हमीद जो है वो काफी मुश्किल में है और लगता नहीं कि वो बाहर आ पाएंगे ImranKhan के साथ।
हाँ
जी, लेकिन सर अगर हम इसराइल की बात करें और हमास की बात करें तो ये वॉर कहीं रुकती दिखाई दे रही है। पहले लोगों को बहुत हमदर्दी थी, Pakistan में भी कई लोगों को इसराइल के साथ कि हमास ने गलत किया था, लेकिन अब जिस तरीके से लोगों की जानें गई हैं वो देखकर डेफिनेटली लोगों को अब फ़लस्तीन के लोगों का भी ख्याल हो रहा है। तो इस वॉर को रोकने के लिए कोई रोल प्ले हो सकता है?
देखो, ये सच्चाई है कि ये लड़ाई जो है भी एक बहुत बड़ा आप ये कहोगे कि पूरे की पूरी ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट है। ये चालीस हजार से ज़्यादा जो पैलेस्टीन मारे गए हैं, आप कहोगे कि उनका क्या कसूर है, बिल्कुल ठीक बात करें। मगर जो सात अक्टूबर को जिस प्रकार से हमास ने एक हमला किया था जो इसराइल पे, बात तो वहीं से स्टार्ट हुई, वो एक प्रकार से टेरर एक्शन था। उन्होंने 1200 से ज़्यादा लोगों को मारा और 250 से ज़्यादा को अभी वो पकड़ के ले गए एज ए होस्टेज। तो ये सच्चाई है कि ये लड़ाई भी अब बहुत ज़्यादा नुकसान कर रही है, लोग स्पेशली गाजा पट्टी में बहुत बुरी हालत है और ये लड़ाई रुकनी चाहिए। क्या ये लड़ाई रुकेगी? क्या कोई ना कोई पीस प्रपोजल आएगा? मुझे लगता है कि जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन वो अंडर प्रेशर है, वो चाहती है कि ये लड़ाई रुके, क्योंकि अभी नवंबर में इलेक्शन है जो कि प्रेसिडेंट के इलेक्शन है। अगर ये लड़ाई नहीं रुकती तो ये कमला हैरिस जो कि प्रेसिडेंट का कैंडिडेट है डेमोक्रेटिक पार्टी से, उनके अगेंस्ट जाएगा। तो मुझे लगता है कि इसी प्रकार से जो एंथनी ब्लिंकन नौवीं बार गए हैं कि कोई ना कोई समझौता कराए पीस का आपस में इजराइल और हमास के बीच में कोई ना कोई एक प्रकार सीज फायर कराए, मगर क्या वो सक्सीड होते हैं या नहीं होते ये तो समय बताएगा। मगर अभी तक कोई ऐसा लग नहीं रहा। कहीं लगता है कि इजराइल ने बातें मान ली हैं मगर हमास नहीं मान रहा। हमास जो है वो अलग बता रहा है कि कि हम जो कॉरिडोर बफर जोन बनाने की कर रहा है कोशिश इजराइल की, वो नहीं करने देते। मगर ग्राउंड पे क्या ये सीज फायर होगा नहीं होगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है। अगर ये सीज फायर नहीं होता तो क्या ईरान हमला करेगा इजराइल पे? क्योंकि जिस प्रकार से इस्माइल हानिया मारा गया है ईरान के अंदर और वो उनका स्टेट गेस्ट था, वो वेट कर रहे हैं, वो भी करेंगे। तो क्या ये लड़ाई का दायरा बढ़ सकता है? ये भी नहीं कह सकते, ये भी हो सकता है। क्या इसके अंदर हिजबुल्लाह जो है वो वेट कर रहा है? दूसरा बड़ा इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अगर ये सीज फायर हो जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि कम से कम ये लड़ाई रुके। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि क्योंकि इस्माइल हानिया को मारा गया था तेहरान में और ईरान ने डिक्लेयर कर दिया इसका बदला लिया जाएगा, क्या ईरान डायरेक्ट हमला करेगा इजराइल पे? अगर वो डायरेक्ट इजराइल पे हमला करता है तो वो बहुत ही ज्यादा सिचुएशन खराब हो सकती है, क्योंकि इसके अंदर फिर अमेरिका आएगा। उसने दो यूएसएस आइज़नहावर और USS Roosevelt aircraft carrier group जो है वो उसने एक प्रकार रेड सी में लगाए हैं जो कि वेस्ट एशिया के नजदीक हैं। तो वो एक इनडायरेक्ट प्रेशर है ईरान पे अगर लड़ाई के अंदर वो दाखिल होता है। कहने का मतलब यह है कि अगर ईरान ने इजराइल पे हमला किया और उसने, तो ये लड़ाई बढ़ सकती है, इसके अंदर अमेरिका भी आ जाएगा और ये एक रीजनल वार का रूप ले सकती है, ये किसी के फायदे में नहीं। तो ये एक प्रकार जो समझौता है ये होना चाहिए इजराइल और हमास के बीच में। इसके अंदर अमेरिका और इजिप्ट और जो आपका कतार बड़े जोरों से लगे हैं। अब दोबारा बातचीत होगी, अभी तक इसमें वो सक्सेस नहीं मिली। अब पॉइंट आता है कि क्या ईरान इस लड़ाई में शामिल होना चाहेगा? मुझे लगता है कि वो नहीं। ईरान को मालूम है कि उसकी इकॉनमी अच्छा नहीं कर रही। अब जसकीन जो बने हैं नए प्रेसिडेंट, एक वो मॉडरेटर हैं, एक रिफॉर्मिस्ट हैं जस्कियान, तो वो भी नहीं चाहेंगे कि ये लड़ाई बढ़े। और अगर वो अटैक करता है इसराइल पे डायरेक्ट, इतना बड़ा करता है जहां इसराइल पे नुकसान हो जाता है, तो फिर पलटवार होगा, फिर ये लड़ाई का दायरा बढ़ेगा। और वो ईरान मुझे नहीं लगता चाहेगा, क्योंकि उससे उसकी इकोनॉमी जो पहले ही इकोनॉमिक सैंक्शन है और खराब होगी। और मिलिटरीली वो बहुत कमजोर है इसराइल और अमेरिका के साथ। अमेरिका की जो मिलिट्री पावर है जो कि वेस्ट एशिया अभी है, उससे ईरान को बहुत नुकसान होगा। उसकी जो न्यूक्लियर फैसिलिटी जो उसने तिरानवे परसेंट यूरेनियम इनरिच कर लिया है और बहुत नजदीक है, वो भी बर्बाद हो सकते हैं। तो मुझे लगता नहीं कि ईरान चाहेगा। ईरान क्या करेगा? ईरान चाहेगा जो कि उसकी प्रॉक्सीज है, जो प्रकार से हिजबुल्लाह है और हमास है और होती रेबल है, उनके थ्रू वो कुछ ना कुछ हमला कराए। और जो इसके मिलिशिया हैं इराक और सीरिया में, खुद वो नहीं चाहेगा, मगर वो समय बताएगा कि क्या करेगा। मगर अगर उसने डायरेक्ट अटैक किया और फिर ये लड़ाई बढ़ सकती है। इसका एक ही सोल्यूशन है कि अभी जो सीज फायर हो जाता है इसराइल और हमास के बीच में, तो मुझे लगता है तो फिर कुछ ना कुछ हल निकल सकता है। हो सकता है फिर ईरान भी सॉफ्ट हो जाए और ईरान करने के लिए करे, इतना उसको एस्केलेट ना करे, क्योंकि वही एक सोल्यूशन है। आप यही है कि क्या ये लड़ाई रुकनी चाहिए? सभी कहने लड़ाई रुकनी चाहिए, क्योंकि इसमें किसी का फायदा नहीं है। इसमें जिस प्रकार से लोगों की एक प्रकार से मौत हो रही है वो ठीक। अब इनडायरेक्टली प्रॉब्लम यह है कि इसराइल, अब इसराइल के जो नेतन्याहू हैं उनका भी थोड़ा सा रोल ऐसे है कि वो जानते हैं कि अगर लड़ाई बंद होती है, सीज फायर होता है, इलेक्शन होते हैं, तो हो सकता है उनकी पार्टी वो ना आए। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है। तो जो होस्टेजेस को छुड़ाने के लिए जो प्रेशर आ रहा है उनकी जो रिलेटिव है वो बहुत ज्यादा है। मगर क्योंकि उनकी जो गवर्नमेंट है वो गवर्नमेंट एक प्रकार से कोalition गवर्नमेंट है और जिसमें राइट विंग के लोग हैं वो नहीं चाहते लड़ाई बंद रहे, तो क्योंकि वो एक कोalition गवर्नमेंट गिर सकती है, वो भी एक प्रॉब्लम। बट ओवरऑल जिस प्रकार से अमेरिका इसके अंदर इन्वॉल्व हुआ है और अमेरिका चाहता है कि ये लड़ाई बंद हो क्योंकि उनकी जो इलेक्शंस हैं, मुझे लगता है कि इसके चांसेस हैं। पर क्या होगा ये कोई नहीं कह सकता कि नौ बार कोशिश कर ली है एंटनी ब्लिंकन ने, इस बार फिर वीकेंड में होगा। मगर अगर ये लड़ाई नहीं रुकती तो ये एक बहुत बड़ा ट्रेजेडी है, क्योंकि बहुत ज्यादा नुकसान हो रहा है दोनों लड़ाइयों से पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी और जो गरीब देश हैं उनके ऊपर मार ज्यादा लगी, जो डेवलपिंग कंट्री।
हम्म।
आपने ठीक बताया, ये जो साउथ एशिया में छोटे छोटे देश हैं, चाहे वो श्रीलंका है, चाहे Pakistan है, नेपाल है, आप श्री आप बांग्लादेश में देखो हालात क्या हो गए।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसे में भारत को भी इम्पैक्ट हुआ है, सबको इम्पैक्ट हुआ है। ये लड़ाई रुकनी चाहिए, पर क्या ये रुकेगी या नहीं रुकेगी तो समय ही बताएगा। हाँ जी,
बिल्कुल ऐसा ही है सर, लेकिन ये लड़ाई बहरहाल रुकनी चाहिए और उसमें जो पावरफुल कंट्रीज हैं उनको ज़रूर अपना रोल प्ले करना चाहिए। थैंक यू सो मच कि आज आपने ज्वाइन किया sir. Thank you.
thank thank you Arzoo, thank you very much.
Thank you, thank you, thank you very much.